आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ अपट लिप के लिए ठ्रेडिंग ज़्यादा बेस्ट है या फिर वैक्सिंग वैसे तो अपट लिप के लिए लोग ठ्रेडिंग और वैक्सिंग दोनों का ही इस्तमाल करते हैं बट आपके लिए कौन ज़्यादा बेस्ट है कौन सबसे ज़्यादा अच्छा है इसके विशाय में आज हम बात करने वाले हैं अपर लिप्स का मतलब है होट के उपर के बाल इसे हम दो तरीके से रिमूफ करते हैं एक हम थ्रेडिंग का सहारा लेते हैं और दूसरा हम वैक्सिंग का सहारा लेते हैं थ्रेडिंग के सहारे से जब हम अपर लिप के बालों को जब हम रिमूफ करते हैं तो यह थोड़ा पेंफुल होता है और अगर skin हमारी lose होती है तो ये काफी ज़्यादा दर्द भी करता है वहीं अगर हम बात करें waxing के बारे में तो waxing जो है न वो थोड़ा कम painful होता है बट waxing का जो wax होता है वो अन जगय की wax से अलग होता है और ये ज़्यादा painful नहीं होता है बट waxing से जो हम wax कराते हैं अपने upper lip पे तो क्या है कि हमारा upper lip जो है न काला होने का chances ज़्यादा होते है प्लस क्या है कि पसीजता रहता है upper lip के उपर वाला part जो है वो पसीजता रहता है थ्रेडिंग कराने से upper lip का जो पार्ट है वो काला नहीं होता है लंबे समय तक आपके hairs जल्दी से grow नहीं करते हैं और वहीं अगर हम waxing से करते हैं तो waxing का जो effect है वो आपके skin को भी lose करता है जल्दी से जुरिया आने के chances ज़्यादा होते हैं और ये काफी ज़्यादा effective भी होता है आपकी skin को काला भी कर सकता है तो अगर हम दोनों में comparison करें तो थ्रेडिंग वाला जो है न तरीका ज़्यादा best होता है थ्रेडिंग से की गई वैक्सिंग से आपका चेहरे का निखार बराबर बना रहता है जुरिया आने की problem बिल्कुल भी नहीं होती है अगर मैं आपको recommend करूँगी तो मैं बोलूँगी कि आप थ्रेडिंग का ही इस्तमाल करें वीडियो अगर आपके लिए थोड़ा सा भी useful रहा होते शेशे शेयर करें अपने family and friends के साथ have a nice day चैनल को subscribe करें